हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है IT fighter YouTube channel में। तो जो हमारी कल क्लास हुई थी क्लास वन, अगर आपने नहीं देखी तो उसे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं या इसी वीडियो के नीचे आप स्क्रॉल कीजिएगा, हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा, जिसमें से हमने तीस क्वेश्चन डिस्कस किए थे और बहुत अच्छे से किए थे। ये सारे क्वेश्चन आपको हमने क्लियर कर दिए थे बहुत अच्छे से। और आज का वीडियो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लास्ट तक देखिएगा, हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड आपको एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेगा और हम डिटेल में फिगर के माध्यम से आपको हर चीज़ आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। वीडियो को जरूर देखिएगा अंत तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारे पहले इस चैनल में पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। जो भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन के द्वारा आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस, धातु की उस गुण का नाम बताइए जिससे वह बिना टूटे तार में खींचा जा सकता है। तो कौन सा वह गुण है? तो वो हमारा गुण है डक्टिलिटी, ठीक है। डक्टिलिटी के गुण के कारण ही किसी भी मेटल को बिना टूटे तार में हम परिवर्तन कर सकते हैं। टेनेसिटी क्या होता है? जो हमारा धातु को टूटने नहीं देता है वही हमारी टेनेसिटी कहलाती है, ठीक है। इलास्टिसिटी क्या होता है? जिसमें हमारा स्प्रिंगनेस का गुण होता है, हमारा इलास्टिसिटी होता है। मेलेबिलिटी क्या होता है? किसी मेटल को चादर के रूप में परिवर्तन करना हमारा मेलेबिलिटी कहलाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारा डक्टिलिटी ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा जा रहा है? थम्बलिन हमारा सॉरी थिम यहाँ पे लिखा है कि what is the spindle movement of one the division of thimble with spindle thread of 0.5 mm। Thimble के एक डिवीजन की स्पिंडल मूवमेंट क्या होगी जब स्पिंडल थ्रेड 0.5 mm होगी। चलिए इस माइक्रोमीटर के बारे में हम जान लेते हैं कि माइक्रोमीटर में हमारा थिम्बल कहाँ पर होता है और ये 0.5 mm पिच क्या होती है और स्पिंडल की मूवमेंट क्या होगी, तो उसे हम फिगर के माध्यम से समझते हैं। ये फ्रेंड्स हमारा आप जो फिगर देख रहे हैं ये हमारा माइक्रोमीटर है और ये हमारा स्पिंडल होता है, ये हमारा एनविल होता है, ठीक है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें से क्वेश्चन ये आता है कि स्पिंडल हमारा किस मेटल का बना होता है, तो स्पिंडल और एनविल हमारे इस <coughs> सॉरी हमारे इनवार स्टील के बने होते हैं, ठीक है। किसका बना होता है? इनवार स्टील का बना होता है। ये क्वेश्चन याद रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि हमारा जो ये, ये कौन सा भाग है, ठीक है। या क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारा जो मेन स्केल है वह माइक्रोमीटर के किस भाग में अंकित किया जाता है, मेन स्केल कहाँ पर अंकित रहता है या उसकी ग्रेजुएशन कहाँ पर अंकित होती है, तो वो हमारी स्लीव एंड बैरल में अंकित होती है। ये जो फिगर आप देख पा रहे हैं इसे हम बोलते हैं स्लीव एंड बैरल बोलते हैं। तो मेन स्केल कहाँ पर अंकित होती है? स्लीव एंड बैरल में। अब ये हमारा, ये आप क्या देख पा रहे हैं, ये हमारा थिम्बल होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? थिम्बल, ठीक है, थिम्बल डिवीजन बोलते हैं, जो इसमें यहाँ पर लाइनें खींची हुई हैं। ये हमारा क्या है?
ये हमारा रैचेट स्टॉप है, ठीक है। तो ये हमारा रैचेट स्टॉप है, यहाँ पर नलिंग की होती ताकि हम आसानी से पकड़ सकें। तो ये, ये भी इम्पोर्टेंट है, रैचेट स्टॉप से क्वेश्चन आता है कि किसी भी, जैसे हमने कोई भी माप लिया है, आ, माप हमने ले लिया, ठीक है, अब उसको कंट्रोल करना है, तो माप के प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए हम रेच-, रैचेट स्टॉप का प्रयोग करते हैं, ठीक है। जैसे हमने कोई भी यहाँ पर कंपोनेंट की माप ले रहे हैं, ठीक है, तो ज़्यादा हम यहाँ पे इसको हमने जैसे साइज को कर दिया, इसके बाद इसको घुमाते हैं, जैसे ही टर टर की आवाज़ करने लगता है तो फिर हम बंद कर लेते हैं। तो प्रेशर को कंट्रोल करने के वर्ड दिया रहता है, उसको आपको कन-, कनेक्ट करना है, उसको पढ़ना है, ठीक है, समझना। अब यहाँ पे दू-, दूसरा पॉइंट समझते हैं, ये हमारा क्या है, ये हमारा फ्रेम है, ठीक है। ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा फ्रेम होता है जो सी आकार का होता है। किस मेटल का बनाया जाता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये हमारा कास्ट आयरन का बनाया जाता है अथवा फोर्ज स्टील का हमारा बनाया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझते हैं, ये हमारा लॉकिंग नट होता है, इसको इसके माध्यम से हम लॉक कर देते हैं, ठीक है, जो भी हमारी जो हमने माप ली है, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था जीरो पॉइंट फाइव एम एम क्या होता है, zero point zero point zero one M M क्या होता है, ये सारा कुछ समझते हैं, ठीक है। जो हमारी लीस्ट काउंट होती है माइक्रोमीटर की पॉइंट जीरो वन एम एम, ये हमारी कहाँ से निकल के आती है ये हम आपको समझाते हैं। तो ये जो हमारा जो आप ये थिम्बल देख रहे हैं ना, इसमें एक चक्कर ये जब घूमता है, ये कह सकते हैं जब हमारा इसमें टोटल हमारे खाने होते हैं पचास खाने होते हैं, ठीक है, पचास खाने इसमें होते हैं। ये जो आप खाने देख रहे हैं इसमें हमारे पचास खाने होते हैं। जो इसमें हमारे अंदर जो स्पिंडल होती है जिसमें हमारी थ्रेड कटी होती है, तभी तो हमारा माइक्रोमीटर नट और बोल्ट के सिद्धांत पर आधारित होता है, लीड और पिच के सिद्धांत पर आधारित होता है, क्योंकि इसमें जो हमारी पिच होती है जिसमें थ्रेड कटी होती है, ठीक है, इस वजह से। तो थ्रेड जो होती है वो जो हमारी पिच कटी होती है, कौन सी थ्रेड कटी होती है, सिंगल स्टार थ्रेड। पिच कितने की कटी होती है, वो जीरो पॉइंट फाइव एम की कटी होती है। पिच कहने का मतलब ये है कि जब हमारा जो हमारा ये जो थिम्बल है वो जब एक चक्कर कंप्लीट करता है, जब एक चक्कर वो क्या करता है, यहाँ पे कनेक्ट कीजिएगा पॉइंट फाइव होता है, ठीक है, पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव पिच होती है हमारी। तो जब थिम्बल को एक चक्कर हम घुमाते हैं तो हमारा एक, एक खाना आगे बढ़ता है। कहने का मतलब है लीस्ट काउंट हमारी कैसे निकलती है, पचास खाने बराबर point zero five, point five, ठीक है, क्या है पॉइंट फाइव, मतलब क्या है कि जब हम पचास खाने, मतलब क्या है कि एक चक्कर जब हम घुमा दें, क्योंकि एक चक्कर बराबर होता है पचास खाने, एक चक्कर जैसे हमने घुमा दिया तो पचास खाने हमारे घूम जाएंगे, तो पचास खाने बराबर कितना होता है पॉइंट जीरो फाइव, तो एक खाने का मान कितना होगा, तो पॉइंट फाइव बटे पचास ऐसे करेंगे, है ना, तो एक खाने का मान यहाँ से कितना निकल आएगा, एक खाने का मान निकल आएगा जीरो पॉइंट जीरो वन एम। तो यही हमारा एक खाने का मान जो यहाँ पर होता है ना, एक खाने का मान यहाँ पर एक खाने का मान होता है पॉइंट जीरो वन एम एम, यहाँ के एक खाने का मान यहाँ के, ठीक है, यहाँ के जो एक खाने का मान होता है वो पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। तो जब एक चक्कर घुमाएंगे तो उसमें एक खाना, एक आगे खाना बढ़ जाता है जो घूम के और आगे आ जाता है, ठीक है, समझ पा गए ना, ठीक है, अभी आप समझ गए। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं।
अब क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था कि हमारी स्पिंडल में थ्रेड जो होती है, जो थ्रेड कितनी होती है, कितने पिच की होती है, वो 0.5 की होती है, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें क्वेश्चन को घुमा रहा है, कुछ ज़्यादा इसमें पूछा नहीं, बस ये पूछा है कि थिम्बल के एक डिवीज़न का भाग क्या होता है। तो जो हमने उसमें गोल गोल आपका रेखाएं बनी हुई थी ना, तो उसमें पूछ रहा था इसके खाने का मान कितना होता है, तो उसके खाने का मान zero point zero one M M होता है। कैसे हमने निकाला था, हमने निकाला था कि जब एक चक्कर पूरा घूम जाता है, मतलब पचास खाने वो घूम जाता है, तो पचास खाने बराबर होता है हमारा जो एक जो एक चक्कर जो हमारी जो पिच होती है पॉइंट फाइव होती है, तो एक चक्कर वाला वहाँ से हमने उसको निकाल लिया था लिस्ट काउंट, ठीक है, समझ पा गए ना। तो ये राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें पूछा है वन ईयर कैलिपर की रीडिंग क्या है, तो इसमें से सिंपल से समझते हैं, अच्छे से समझना। अगर ये आप समझ गए तो बाकी जो आगे रीडिंग निकालना बताएंगे वो भी आप समझ जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे समझना है कि हमारी कौन सी लाइन मैच कर रही है, तो ये तो हम समझ लेंगे। इसके पहले ये समझना है कि ये हमारा ये कौन सा नंबर है, चार है, पाँच है, इसके बीच में कितने खाने हैं, दस हैं, ठीक है। ये मतलब वन ईयर कैलिपर कौन सा है, दस और नौ वाला, जिसमें हम बोलते हैं कि जो हमारे जो हमारे नौ मेन स्केल खाने के मान कितने, दस वन ईयर स्केल खाने के मान बराबर होता है, ठीक है। ये हम वहाँ पे चीज़ समझते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे ये देखना है कि यहाँ पर हमें ये समझना है कि जो यहाँ पे चा ये क्या है, चालीस है, पचास है, चालीस पचास क्या है, चालीस एम एम है। चालीस एम एम को क्या बोल सकते हैं, चार सेंटीमीटर भी बोलते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे चालीस इसको बोले, यहाँ पर पचास बोले, यहाँ पे साठ बोलें, तो इसको यहाँ पर कितना बोलेंगे, इसको यहाँ पर कितना बोलेंगे हम, पैंतीस बोलेंगे, समझ पा रहे हैं ना। और इसके पहले भी कुछ लाइनें होंगी, वहाँ पर इसको क्या बोलेंगे, तीस, तीस बोलेंगे। तो यहाँ पर तीस होगा, यहाँ पर पैंतीस है, यहाँ पर चालीस है, यहाँ पर, यहाँ पर हमारा पैंतालीस है, यहाँ पर पचास है, यहाँ पे पचपन है, यहाँ पे साठ, ऐसे होता है ना। तो यहाँ पर हमें ये समझना, पहले से समझना, यहाँ पर हमारा क्या है, पैंतीस है, ये हमारी जो बड़ी लाइन है ना, क्योंकि हमें जो ये जो वन ईयर स्केल की ये लाइन है, इसके पहले हमें देखना है कौन सी लाइन खुली हुई है, तो ये हमारी है पैंतीस नंबर। तो हमारा कितना निकल के आया, पैंतीस पॉइंट आ गया। अब आसानी से ट्रिक ये समझना है कि जो यहाँ पे आगे आपको one year one year scale में जो लाइन आपको मार्क करके दी जाए, ठीक है, उसी में आपका लिस्ट काउंट का गुणा कर देना, कुछ नहीं करना है। जैसे यहाँ पे फिर से समझना है, जो इधर से हमें देखना है, लेफ्ट से राइट चलना है, और हमें देखना है कि पहले हमारा कौन सा खुला है, यहाँ पे पैंतीस हमारा खुला है, क्योंकि पैंतीस हमारा ये देख, और यहाँ पे एरो को गलत, यहाँ पे ये वाला, ठीक है। इसके बाद क्योंकि ये लाइन हमारी चालू होती है, इसके पहले हमें देखना होता है, इस लाइन के पहले हमें देखना होता है, तो पैंतीस हमारा एम एम हो गया, ठीक है। हमने यहाँ पे पैंतीस एम एम पॉइंट नोट कर लिया। अब आगे हमें देखना है कि कौन सी लाइन मैच करी, तो वहाँ पे फिगर में वैसे जब आप प्रैक्टिकल करते हो आपको खुद करना, तो खुद आपको देखना होता है कि कौन सी लाइन मैच करे, लेकिन इसमें आपको दिखाया गया है कि ये वाली आपकी लाइन मैच करी, तो जो लाइन इसमें क्वेश्चन में मैच करना दिखा देता है, उसमें सिंपल सा ट्रिक ये है कि बस आपको, आपको लिस्ट काउंट का गुणा कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिस्ट काउंट का गुणा कर देते हैं, तो यहाँ पे हम 20 आ, कैसे करेंगे हम, देखिए 20वां खाना मिल रहा है तो जो खाना मिलता है, जैसे 20वां खाना मिल रहा है तो बिल्कुल, तो उसमें हम पॉइंट जीरो टू एम एम का गुणा कर देंगे, पॉइंट जीरो टू एम का गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा पॉइंट फोर आ जाएगा, है ना। तो पैंत तो हमारा 35 था और 35 पॉइंट हमारे कितना आ जाएगा, पॉइंट फोर आ जाएगा। ये पॉइंट फोर समझ में आया कैसे आया, जो हमारा जो लाइन मैच कर रही होती है उसी लाइन में हम उसी खाने में हम लिस्ट काउंट का गुणा कर देते हैं। मान लो अगर 25 यहाँ पे डिनोट करता है एरो, यहाँ पे 25 में गुणा कर 25 दर्शाया होता तो 25 में हम लिस्ट काउंट का गुणा करते पॉइंट जीरो टू एम एम, है ना, तब यहाँ इसका गुणा कर दे तो कितना आता हमारा पच्चीस, पच्चीस दून पचास, तो हमारा पॉइंट फाइव आता, तब हम पैंतीस पॉइंट फाइव हमारा आंसर आता। लेकिन यहाँ पे हमारा 20 है तो 20 में गुणा करेंगे तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, 35.4। समझ में आ गया ना, सिंपल सब कुछ नहीं करना, बस इधर से आपको राइट लेफ्ट से राइट चलना है और यहाँ पे 35, यहाँ पे 35 नंबर आ रहा है, 35 ये 40 है, है ना, ऐसे समझना है। तो 35 हो गया, फिर पॉइंट हमें देखना है कौन सी लाइन मैच कर रही है, ये वाली मैच कर रही है, उसमें हमें लिस्ट काउंट का गुणा कर देना है, और बीस, बीस का गुणते पॉइंट जीरो टू, तो वहाँ पैंतीस पॉइंट फोर हमारा आंसर आ जाएगा, है ना। समझ पा गए ना, ठीक है, आ गया होगा समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 34। इसमें क्या पूछा गया है, देखिए अगर ये क्वेश्चन आप समझ गए तो नीचे वाला भी क्वेश्चन आपको आ जाए, बहुत सिंपल सा है, अच्छे से समझना, टफ नहीं। इस वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की रीडिंग क्या है, तो जैसे हमने बताया था जहाँ पर भी वर्नियर स्केल में एरो दर्शाया जा रहा है तो उसमें हमें सीधा सा फंडा ट्रिक है कि हमें लिस्ट काउंट का गुणा कर देना है, ठीक है। अब कैसे करना है, क्या समझना है, पहले तो ये एरो समझना है, एरो किस तरफ दे रहा है, एरो इस तरफ दे रहा है। अगर क्वेश्चन में एरो इस तरफ दे रहा हो तो जो हमारी रीडिंग निकल के आएगी उसको हम 180 डिग्री से घटाएंगे, ये आपको समझ लेना है। लेकिन इस तरफ एरो नहीं है तो हमें 180 डिग्री में घटाने की जरूरत नहीं है। वो कब घटाएंगे, किस प्रकार का क्वेश्चन होगा, वो भी नीचे कल के वीडियो में आएगा वो क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पर हम समझते हैं कि रीडिंग कैसे निकालते हैं। सबसे पहले ये हमें देखना है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर, ये हमारी क्या है, डिस्क है, ठीक है, ये हमारी क्या है, डिस्क है और इसमें हमारी मेन स्केल है और डायल में हमारी वर्नियर स्केल होती है, ये चीज़ समझ गए हम, ठीक है। अब हमें सबसे पहले समझना है कि जो हमारी मेन स्केल है वो हमारी कहाँ पर है, कहाँ पर एरो बना हुआ है। तो देखिए ध्यान से देखिए, ये जो ये जो एरो बना हुआ है यहाँ पर बना हुआ है, तो आपको जूम कर देते हैं और जूम करके हम देखते हैं कहाँ पर हमारा दिखाई दे रहा है, ठीक है। थोड़ा सा और नीचे आते हैं और यहाँ पर हम देखेंगे तो ये जो 40 दिखाई दे रहा है किसको दिखाई दे रहा है, बड़ी रेखा। बड़ी रेखा कैसे देखो, ये बड़ी रेखा है ना तो इसको 30 दिया गया है, ये बड़ी रेखा है ना तो इसको 40 दिया गया है, ये बड़ी रेखा है ना 50 है। तो कहने का मतलब क्या है कि जो हमारी बड़ी रेखा है ये हमारी कौन सी है, ये हमारी 40 है। लेकिन ये जो हम जो रीडिंग हमारी आ रही है, जो हमारा दिखाया जा रहा है, जो डायल है, जो नोक है, वो कहाँ पे शो कर रही है, वो यहाँ पे शो कर रही कि आपकी माप यहाँ पे आ रही। तो कहने का मतलब क्या है कि हमारी जो मेन स्केल है कहाँ पर आ रहा है, इकतालीस और बयालीस के बीच में हमारी सुई आ रही है, ठीक है, समझ पा रहे हैं ना। ये जो एरो आपको दिखाया जा रहा है वो किसके बीच में आ रहा है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, जो एरो है किसके बीच में आ रहा है, वो इकतालीस और बयालीस के बीच में आ रहा है। तो हम पहले वाला लेंगे ना, आगे तो लेंगे नहीं भाई, भाई बयालीस ले लेंगे तो हमारा ज़्यादा हो जाएगा, आगे निकल जाएंगे, तो हम इकतालीस लेंगे। तो इकतालीस हमारा डिग्री क्या हो गया, हमारा मेन स्केल हो गया। यहाँ पे डिग्री क्योंकि वन ईयर प्रोटेक्टर एंगल मापता है, तो ये हमारा यहाँ पे क्या होगा, हमारा डिग्री में होगा, है ना। तो इकतालीस डिग्री तो हमारा हो गया पहले तो, ठीक है। देखो यहाँ पे इस इस टाइप का आपको ऑप्शन भी मिल रहा है, लेकिन अब मिनट कैसे आएगा ये हमें समझना है, ठीक है। अब हमने जैसा कि आपको समझाया था कि वन ईयर स्केल पे जो भी आपको रेखा डिनोट कर रही जहाँ पर भी हो, बस उसमें हमको लिस्ट काउंट को गुणा कर देना, लेकिन कितने खाने वो भी हमें देखना है। तो खाने कहाँ से काउंट करेंगे, हम जीरो से काउंट करेंगे। तो जीरो से खाने, अब जैसा कि वन ईयर स्केल में आपको पता है कितने खाने होते हैं वन ईयर प्रोटेक्टर में, बारह खाने होते हैं। किसके बराबर होते हैं हमारे वन ईयर प्रोटेक्टर में जो खाने होते हैं वो तेईस, कितने होते हैं हमारे फ्रेंड्स, हमारे तेईस में जो इसके खाने होते हैं तेईस में तेईस खाने वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर के मेन स्केल के तेईस खाने वन ईयर स्केल के बारह खाने के बराबर होता है। तो इसमें टोटल हमारे खाने कितने होंगे, बारह होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद, ये हमने जानकारी के लिए बता दी क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में आता है, लेकिन इसको निकालने के लिए आपको कुछ नहीं याद नहीं करना है, बस आपको ये समझना है कि एरो कहाँ पे डिनोट कर रहा है। एरो यहाँ पर डिनोट कर रहा है, चलिए यहाँ से जीरो से देखेंगे कितना यहाँ पे खाने हैं, तो एक दो, देखो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, देखो यहाँ पे हम गलत एरो चाह रहा है। सिंपल से ये समझ सकते हैं, ये जो जीरो यहाँ पर, अच्छा यहाँ पे आप कंफ्यूज, ये आपको शायद समझ में ना आ रहा हो, ये साठ तीस जीरो मतलब इतना नंबर बड़ा बड़ा क्यों दे रहा है, बड़ा नहीं दे रहा, वो सिंपल से समझने के लिए हम जीरो को यहाँ पे हटा देते हैं, जीरो को यहाँ पे हटा देते हैं, वो केवल डिजिट को यहाँ पे बढ़ा कर रहा ताकि थोड़ा सा पढ़ने में अच्छा लगे, बस ये है ना। तो यहाँ पर तीन, यहाँ पे जीरो जब हमने हटा दिया तो मतलब क्या हुआ, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पर तीन है, मतलब ये कौन सा खाना है, तीसरा खाना है। पढ़ोगे तो वही आपको आएगा। कैसे आएगा देखो यहाँ पे हम यहाँ पे हम रीड कर लेते हैं, चलो टोटल खाने हम देख लेते हैं कितने खाने हैं, चलो सब भूल जाओ, बस खाने हम पढ़ते हैं, ठीक है। ये एक खाना हो गया, दूसरा खाना हो गया, तीसरा खाना हो गया, चौथा खाना हो गया, पांचवा खाना हो गया, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ये दसवां खाना है, ठीक है। तो कौन सी खाने मैच कर रहा है हमारा, दसवां खाना मैच कर रहा है, किसके साथ, मेन स्केल साल, मेन स्केल के साथ में। तो जो खाना मैच करेगा उसमें हम गुणा कर देंगे, तो हमने बताया था। तो मेन स्केल का हमारा दसवां खाना मैच किया, हमने बताया था जो जिसमें एरो दिया उसमें हम लीस्ट काउंट का गुणा कर देंगे। तो लीस्ट काउंट हमारी कितनी है, लीस्ट काउंट हमारी point zero, sorry least count हमारी कितनी होती है, वन ईयर प्रोटेक्टर पाँच मिनट होती है, तो उसमें हम पाँच मिनट का गुणा कर देंगे।
तो दस पचे पचास, पाँच पचास मिनट हमारा इसका आ गया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इकतालीस पचास, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इकतालीस पचास मिनट। चलो फिर से क्वेश्चन को समझते हैं ना, एक बार फिर से जिन बच्चों को नहीं आया समझ में फिर से समझते हैं। सबसे पहले हमें क्या देखना है, हमारी जो मेन स्केल है वो कहाँ पर है। तो मेन स्केल में हमने देखा जो यहाँ पे सुई है वो कहाँ पर डिनोट कर रही है, ये दो हमारी चालीस है, बड़ी रेखा क्या है हमारी चालीस है, और जो ये जो हमारी डायल वाली जो सुई आ रही वो इकतालीस और बयालीस के बीच में आ रही है, ये हमारी इकतालीस है और ये हमारी बयालीस है। तो इकतालीस और बयालीस के बीच में आ रही, तो हम कम वाला लेंगे तो हमारा इकतालीस डिग्री हो गया, मेन स्केल हो गया, ठीक है। अब हमें लास्ट का वन ईयर स्केल का निकालना है, तो कौन सा खाना मैच कर रहा है हमारा, तो दसवां खाना कैसे निकाल लें। देखिए इसको हमने जैसे बताया था जीरो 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 यहाँ पे, मतलब इसको तीन छः मान लेते हैं, ठीक। तो यहाँ से या इसको छोड़ो, जीरो तीन हटाओ, ये सब छोड़ो। सिंपल से आपको क्या करना है, आपको जैसे पेपर में क्वेश्चन आ जाए तो ये ये लाइन आपको मैच कर रही तो कितने खाने हैं बस आपको ये पढ़ना है। एक खाना हो गया, दो खाना है, तीन खाना, चार खाना, ऐसे ऐसे करके आप जब पढ़ते हैं तो यहाँ पे हमारा दसवां खाना आ जाता है। तो अब भी आप ध्यान से पढ़ोगे दसवां खाना आ जाता है। तो जो यहाँ पे मार्क शो कर रहा है और दसवां खाना आ गया, तो दसवें खाने में जो खाना हो उसमें लिस्ट काउंट और सिंपल सा गुणा कर देना है, हमारा कितना आ गया, पचास आ गया, ठीक है। अच्छा, अब अगर माइंड में क्वेश्चन आ रहा हो गया अगर आपके पास कि अगर ये एरो है यहाँ पर आ जाए तो हमारा कितना होगा, अगर ये एरो यहाँ पर आ जाए तो फिर हमारा कितना होगा, देखो फिर कितना होगा, ये एक खाना हो गया, ये दूसरा खाना हो गया, ये तीसरा खाना हो गया। तो तीसरे खाने में हम गुणा कर देंगे लिस्ट काउंट का कितना, पाँच मिनट होती वन ईयर लिस्ट काउंट, तो पंद्रह मिनट हो जाती। तो हमारा राइट आंसर क्या होता, मेन स्केल इकतालीस डिग्री आया था और पंद्रह पंद्रह मिनट हमारा ये हो जाता है ना, पंद्रह मिनट। तो आ गया ना समझ में। तो बस लिस्ट काउंट में गुणा कर देना है। लिस्ट काउंट में गुणा किसमें करेंगे, जो खाना यहाँ पे दर्शाया है। लेकिन जब हम लोग प्रैक्टिकल करते हैं वहाँ पे थोड़ा इन चीज़ों को, वहाँ पे तो ऐसा तो नहीं जादू की छड़ी कि वो आपको दिखा नहीं देगा कि यहाँ पे एरो, वो हमें खुद मैच करना पड़ता है कि कौन सी लाइन मैच कर रही है। यहाँ पे इन्होंने खुद दिखा दिया है कि ये वाली जो लाइन है मेन स्केल से मिल रही है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे एरो क्यों दिखा रहा है, इसका एरो दिखाने का मतलब है कि ये वन ईयर स्केल की ये जो लाइन है, यह मेन स्केल, ये जो हमारी मेन स्केल है इसके सामने बिल्कुल सीध में है। यहाँ पर क्या देखो कम ज़्यादा, यहाँ पर आगे पीछे, मतलब एक सीध में नहीं है। यहाँ पर इसका मतलब क्या है कि मेन स्केल की वन ईयर स्केल की जो ये लाइन है हमारी मेन स्केल से ये लाइन टच कर रही है। आ गया ना समझ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब क्वेश्चन इस टाइप का बहुत हमारे पास मैसेज भी आता है कि इस टाइप को कैसे हल कर देते हैं, तो आपको आ गया होगा समझ में, है ना। तो क्वेश्चन नंबर हमने सॉल्व किया है चौंतीस, क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख लेते हैं। What is the use of feeler gauge, feeler gauge का यूज कैसे करते हैं। तो फिलर गेज फिलर गेज का हम फिगर भी देखेंगे किस टाइप का फिलर गेज होता है। तो फिलर गेज का प्रयोग हम गैप चेक करने के लिए करते हैं। दो मैटिंग पार्ट हैं उनके बीच का गैप, दो मेटल हैं उनके बीच में, ये जैसे हमारे दो मेटल रखे हुए हैं तो इसके बीच में हमें अगर गैप चेक करना है तो यहाँ पर बीच में हम जो फिलर गेज की पत्ती होती है उसकी ल, उसको लगा के हम गैप चेक कर लेते हैं। चलिए फिलर, फिलर गेज का हम फिगर देख लेते हैं। ये हमारी फिलर गेज की पत्तियां हैं। एक क्वेश्चन आया था डीएमआरसी में कि फिलर गेज की पत्ती का लंबाई कितनी होती है, पचहत्तर एम एम, सौ एम एम, डेढ़ सौ एम एम ऐसे करके ऑप्शन दिया था। तो फिलर गेज की पत्ती की लंबाई सौ एम एम होती है, याद कर लीजिए एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, सौ एम एम होती है। अब यहाँ से क्वेश्चन है कि फिलर गेज का साइज कहाँ पर लिया जाता है, कहाँ पर लिखा जाता है, तो वो पत्ती के फेस पर लिखा जाता है, पत्ती के फेस पर। ये जो हमारा ये जो साइज लिखा हुआ है ये कौन सा साइज होता है, ये हमारी पत्ती की थिकनेस होती है, जो पत्ती की मोटाई होती है ना, ये हमारी यहाँ पर वो लिखा होता है, ठीक है। आ गया ना समझ में। प्रैक्टिकल में भी आपको दे देगा जहाँ पे इंटरव्यू होता है कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, ये हमारा फिलर गेज जो गैप को चेक करता है। फिलर गेज का दूसरा नाम थिकनेस गेज भी है, क्लियरेंस गेज भी इसको बोल सकते हैं ना, ये सब कुछ आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस एक और रीडिंग निकालने के लिए हमसे पूछ रहा है, बहुत अच्छे से समझना है और जो हमने ट्रिक बताई वही आपको फॉलो करना, बस पहले आपको समझना, पहले आपको कैसे समझना। हमने ऑप्शन देखा, ऑप्शन में हमको समझ में आ रहा है कि चौबीस एम एम, पच्चीस एम एम इस टाइप का ऑप्शन दिया है। मतलब क्या है कि मतलब ये होगा कि हमारा भाई इसको हम बोलेंगे दस एम एम बोलेंगे, इसको बीस एम एम बोलेंगे और इसके आगे हमारा पच्चीस एम एम, तीस एम एम ऐसे करके आएगा, ठीक है, ये हम समझ गए। तो हमें समझना ये है कि अगर ये हमारा दस एम एम है, इस लाइन को क्या बोल रहे हैं हम, दस एम एम बोल रहे हैं या फिर एक सेंटीमीटर बोल रहे हैं, है ना, दस सेंटीमीटर, दस एम एम बराबर एक सेंटीमीटर। तो इसको अगर दस एम एम बोल रहे हैं, इसको हम बीस एम एम बोल रहे हैं, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको हम पंद्रह एम एम बोलेंगे ना, आधा आधा। तो इसको हम क्या बोलेंगे, पाँच एम एम। तो ये पाँच है, ये दस एम एम है, ये पंद्रह एम एम है, ये बीस एम एम है। तो ये हमारा कितना होगा, जो दिख रहा है छो हल्का सा दिख रहा है, तो ये हमारा कितना होगा, ये हमारा पच्चीस एम एम। तो कहने का मतलब है जो हमारा स्टार्टिंग का हमारा निकल के आ गया, क्या आ गया, पच्चीस एम एम स्टार्टिंग में हमारा मेन डिवीजन निकल के आ गया पच्चीस। तो मतलब कि दो ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हुए, अब दो में होगा तो पॉइंट में हम निकालना है। अब यहाँ पे पच्चीस भी हो सकता है, छब्बीस भी हो सकता है। चलिए हम निकालते हैं कि कौन सा होगा। तो हमने क्या बताया था, सिंपल सा हमने बताया था कि जो आपकी वन ईयर स्केल है, जो डायल है, जिसके साथ आपके टच करे, जिसको मेंशन करे, बस उसी में लिस्ट काउंट का गुणा कर दो, कुछ ज़्यादा आपको माथा पच्ची नहीं करनी। अब यहाँ पे जो लिस्ट काउंट, जैसे डायल कैलिपर की जो लिस्ट काउंट होती है, दो तीन लिस्ट काउंट हमने आपको याद कराई थी, point zero one M M, point zero two M M है ना, और point zero five M M, ये लिस्ट काउंट होती है ना, ये होती है लिस्ट काउंट हमारी डायल कैलिपर की। तो अब यहाँ पे लिस्ट काउंट इन्होंने मेंशन कर दिया है कि least count point zero five M होती है, बिल्कुल सही बात, क्योंकि भाई हम किसका गुणा करें, हमें लिस्ट काउंट का गुणा करना है, किसमें करना, हमने बताया कि जो सुई आपको दिखाया जाए, देखो तो ये सुई कहाँ पर दिखाया जा रहा है, ये सुई यहाँ पर दिखाया जा रहा है। भाई खाने हम गिन लेते हैं क्योंकि हमें खाने में ही लिस्ट काउंट का गुणा करना, कुछ ज़्यादा करना नहीं है। तो जीरो है, दस है, मतलब गिनना नहीं कि अब यहाँ से गिनना एक दो तीन चार पाँच, ऐसे नहीं गिनना है ना। तो ये हमारा कौन सा खाना है, दसवां खाना। बढ़िया से लिख भी दिया है कि हमारा दसवां खाना, अगर आप गिनोगे तब भी यहाँ पे दसवां आएगा। फिर आप गिनोगे यहाँ से, यहाँ से अगर आप गिनना चालू करोगे तो यहाँ तक तो आपका बीसवां आएगा। तो कहने का मतलब है ये हमारा कौन सा खाना है, बीसवां। चलिए हम इसको जूम कर लेते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाए।
है ना। ये कौन सा खाना है, बीसवां खाना है। ये कौन सा है, इक्कीसवां खाना है। ये कौन सा है, बाईसवां खाना है। ये कौन सा, तेईसवां खाना है। ये कौन सा खाना है, चौबीसवां खाना है। ये कौन सा खाना है, चौबीसवां है। अब ये कौन सा खाना है, पच्चीसवां खाना है। तो कहने मतलब जो सुई है हमारी वो 24 और 25 के बीच में या 24 के सामने कह सकते हैं ना। तो 24 के सामने हमारी सुई है, किसके सामने है, 24 के सामने है। तो हमने कहा था कि जो सुई, जो सुई है या कोई आपको दि-, दिखाया जाए, अब मान लो यहाँ पे एरो दे देता, ये समझ लो एरो है या सुई है, कुछ भी आप समझ लो, तो उसमें हम गुणा कर देते हैं कितना का, लिस्ट काउंट का गुणा कर देते हैं। यही तो ट्रिक हमने आपको बताई थी। वन सेकेंड फ्रेंड्स, तो हमने ये समझा कि हमारा यहाँ पे पच्चीसवां खाना, इसके पहले हमारा कौन सा खाना होगा, चौ-, चौबीसवां होगा, क्योंकि यहाँ पे तीस है तो यहाँ पर कौन सा होगा, पच्चीस होगा, यहाँ पर बीस। तो ये समझ पा, आप समझ गए होंगे कि चौबीसवां खाना है, ठीक है। अब हमने ये बताया कि लिस्ट काउंट का गुणा कर देते हैं। भाई लिस्ट काउंट इन्होंने दे रखा है कि पॉइंट जीरो फाइव एम है, तो चौबीस में हम क्या कर देंगे, पॉइंट जीरो फाइव का गुणा कर देंगे, ठीक है भाई हम गुणा कर लेते हैं। तो चलिए हम गुणा कर लेते हैं। तो ऐसे हम आसानी से यहाँ पे थोड़ा सा साफ कर लेते हैं और यहाँ पे गुणा कर देते हैं। तो यहाँ पे पॉइंट जीरो फाइव हमने लिख लिया और यहाँ पे चौबीस का हम गुणा कर देते हैं, क्योंकि चौबीसवां खाना टच कर रहे हैं ना। तो यहाँ से ऐसे करते पाँच का गुणा इसमें करते पंच पाँच को बीस, तो यहाँ पे हमने जीरो लिख लिया और हमारा दो हासिल लगा, पाँच दूना दस और दस फिर हमारा बारह। तो यहाँ पर कितना आ गया हमारा वन पॉइंट टू आया है ना, क्योंकि दो, दो अंक बाद यहाँ पे दशमलव लिखा, मतलब पॉइंट जीरो फाइव का चौबीस में गुणा करना है तो हमारा वन पॉइंट टू आ जाएगा। अब वन पॉइंट टू को जोड़ेंगे भी तो भाई हमारा अब मेन डिवीजन हमारा कितना आया था, मेन डिवीजन हमारा निकल के आया था कि हमारा भाई ये पच, ये हमारी लाइन दिख रही है तो हमारी पच्चीस, पच्चीस हमारा मेन डिवीजन आ गया था। तो पच्चीस में हम जोड़ेंगे कितना, वन पॉइंट टू जोड़ेंगे। कैसे जोड़ेंगे, पच्चीस पॉइंट जीरो और वन पॉइंट टू हम जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ गया, छब्बीस पॉइंट टू। अगर इस प्रकार का रीडिंग निकालना अगर आपको कहीं भी सीख, सीखने को मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमने देखा लोग आंसर बता देते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे आपको अच्छे से समझा दिया। फिर भी अगर आपको डाउट है ना तो आप कमेंट करके बताइएगा, हम नेक्स्ट वीडियो में आपको जरूर बताएंगे। तो हमारा यहाँ पे कितना आएगा, छब्बीस पॉइंट टू आ गया। तो भाई ऑप्शन देख लेते हैं, हमारा छब्बीस पॉइंट टू आ गया, तो राइट आंसर हमारा डी ऑप्शन है। तो अगर आपको समझ में नहीं आया है तो ऐसे हमने पूरा प्रयास किया को समझ में आ जाएगा, और नहीं आया तो कमेंट करके बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जरूर बता देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन हमसे पूछा गया है, एक गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या ऑपरेशन किया जाता है। ऑप्शन है आइडियल ऑपरेशन, निष्क्रिय संचालन, ड्रिलिंग का बार बार संचालन, निरंतर milling operation, continuous milling operation और सक्सेसिव ऑपरेशन ऑफ ड्रिलिंग। तो सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि drilling machine, gangue drilling machine हमारी कैसी होती है, किस प्रकार की आकृति होती है, क्या क्या इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए चलते हैं गैंग ड्रिलिंग के पास और उसे समझते हैं।
ये फिगर आप देख पा रहे होंगे गैंग ड्रिलिंग मशीन का, इसमें आप देख पा रहे होंगे अलग अलग स्पिंडल हुए हैं, ठीक है। लेकिन ये फिगर आपको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा, कैसा झिलमिल झिलमिल या मतलब बहुत ही घना हुआ। चलो हम दूसरा आपको फिगर दिखाते हैं जो साफ को दिखे आपको, ये साफ दिख रहा है ना, ये हमारा गैंग ड्रिलिंग मशीन है। अब गैंग ड्रिलिंग मशीन में खास बात ये होती है, हमें ये समझना होता है गैंग ड्रिलिंग मशीन में मेन बात होती क्या, मेन चीज़ क्या होती है। इसमें ये होता है फ्रेंड्स कि जो हमारा इसमें मेन स्पिंडल में जो हमारी स्पिंडल होती है ना, जिसमें हमारा स्पिंडल लगा हुआ है, ये देखो आपको लिखा हुआ है ये स्पिंडल है, ये हमारा क्या है, मेन स्पिंडल है। तो ये जो हमारे मेन स्पिंडल है, इसमें खास बात ये होती है कि हर स्पिंडल की अपनी मोटर होती है। जबकि जो हमारा मल्टीपल जो हमने एक मल्टीपल स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन होती है, उसमें क्या होता है, आप खुद के स्पिंडल के लिए ड्रिल नहीं होता, हमारी मोटर नहीं होती। क्या होती है वो, केवल एक ही मोटर होती है जो सभी जो हमारे मल्टीपल स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन होती है ना, जिसमें हमारे चार से अड़तालीस स्पिंडल होते हैं, तो उसमें क्या होता है कि चार से अड़तालीस स्पिंडल को चलाने के लिए केवल एक मोटर, अगर एक मोटर को हमने चालू कर दिया तो चार से अड़तालीस जितने भी, अगर मान लो दस स्पिंडल है तो दसों स्पिंडल हमारे चलेंगे। तो समझ पाए गए। अब इसमें क्या होता है, मतलब एक ही स्पीड उसमें चलेंगे, जैसी हमारी मोटर जिस जिस स्पीड में चलेगी उसके आधार पे उसमें हम एक ही तरह का ऑपरेशन कर सकते हैं कि इसमें मल्टीपल स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन। लेकिन इसमें क्या होता है कि इसमें अलग अलग स्पिंडल होते हैं, मतलब कि अलग अलग स्पिंडल तो होते हैं उसमें भी होते हैं, लेकिन खास बात ये होती है कि अपने हर स्पिंडल के लिए एक अपनी मोटर होती है। कहने का मतलब है कि गैंग ड्रिलिंग मशीन में हमारे टोटल जो स्पिंडल होते हैं वो दो से आठ होते हैं। कितने होते हैं फ्रेंड्स, दो से आठ स्पिंडल होते हैं। अगर हमारी गैंग ड्रिलिंग किसी गैंग ड्रिलिंग मशीन में अगर हमारी चार स्पिंडल है तो उसमें मोटर कितनी होगी, चार मोटर होगी। अगर आठ स्पिंडल है तो आठ मोटर होगी। कहने का मतलब है कि हर स्पिंडल की अपनी मोटर होती है गैंग ड्रिलिंग गैंग ड्रिलिंग मशीन में, ठीक है, ये समझ गए। अब यहाँ पे क्वेश्चन जो दिया था उसको समझना है, क्वेश्चन के आंसर यहीं से आप निकल निकालोगे। इसका फ़ायदा ये होता है गैंग ड्रिलिंग मशीन में, अगर यहाँ पे यहाँ पे मान लो लिखा है, यहाँ पे बारह एम एम का हमने ड्रिल लगाया हुआ है, ठीक है, बारह एम एम का, तो मान लो बारह हमें कोई होल करना है बारह एम एम का, तो हमने यहाँ पे बारह एम एम का हमने ड्रिल लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हमने यहाँ पे मान लो एक होल हमें करना है बीस एम एम का, तो यहाँ पे हमने बीस एम एम का ड्रिल लगा दिया। तो कहने का मतलब है यहाँ पे जो हमने बारह एम एम का ड्रिल लगाया है उसको निकाल के हम बीस एम एम को हमें लगाने की जरूरत नहीं, हम दूसरे स्पिंडल में लगा सकते हैं। और एक चीज़ और ये समझ सकते हैं कि इस ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से हम अलग अलग ऑपरेशन कर सकते हैं। मतलब इसमें हमने ड्रिलिंग किया, इसमें हमने काउंटर बोरिंग टूल हमने लगा दी, इसमें हमने काउंटर बोरिंग कर रहे हैं, इसमें काउंटर के सिंकिंग कर रहे हैं, मतलब कि लगातार हम मतलब कि लगातार हम इससे ऑपरेशन करते कर सकते हैं, क्रमानुसार इसे हम उत्पादन कर सकते हैं। तो कह सकते हैं कि इससे भी हम मास प्रोडक्शन में भी हम इस इस, इस गैंग ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं। तो आ गया होगा समझ। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
अब ऑप्शन देखेंगे कि निष्क्रिय संचालन, देखो पहला ऑप्शन तो बिल्कुल हमें लग भी नहीं रहा। रिपीटेड ऑपरेशन, रिपीटेड ऑपरेशन का मतलब एक ही ऑपरेशन बार बार कर रहे हैं एक ही स्पिंडल से, ऐसा तो होता नहीं है ना, आ, मतलब इसका हमें कोई भी औचित्य नहीं लग रहा है। कॉन्टीन्यूस मिलिंग ऑपरेशन तो बिल्कुल नहीं है। लेकिन यहाँ पे हम देखेंगे सक्सेसिव ऑपरेशन ड्रिलिंग, मतलब ड्रिलिंग का क्रमिक संचालन। इसमें क्या होता है, क्रमिक संचालन का मतलब क्या है कि हमें जो आगे प्रोसेस, मतलब एक से हमने ड्रिलिंग किया और हमारा काम नहीं रुकेगा, एक से हमने ड्रिलिंग किया तो दूसरे से हमने काउंटर बोरिंग कर लिया, अगर कुछ कुछ गहराई तक हमें होल को बड़ा करना है तो हमने काउंटर बोरिंग करनी है, नहीं करना है तो हमने इस दूसरे स्पिंडल में हमने रीमर, रीमर टूल लगा दिया, होल ड्रिल ड्रिल किए हुए होल को हम फिनिश कर रहे हैं, है ना। तो कहने का मतलब हम लगातार ऑपरेशन करते जा रहे, रुके नहीं कि हमें हमने एक होल कर लिया फिर हम दूस, दूसरे जॉब का होल करें, हमने पूरा एक ही बार में हम ऑपरेशन सारे कर सकते हैं, है ना। यही होता है क्रमिक संचालन का मतलब, लगातार हम अपना ऑपरेशन करते जा रहे हैं बिना रुके, ठीक है। तो ये आ, ये आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, ठीक। आगे होगा समझ। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में देख लेते हैं, अड़तीस में हमसे क्या पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस में, क्वेश्चन नंबर अड़तीस में हमसे पूछा है कि one which is an integral part of the stock in vernier bevel protector. तो क्वेश्चन में पूछा है कि वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर का, वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर में स्टॉक का एक अभिन्न हिस्सा कौन सा है। इसका मतलब क्या है कि वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर में जो हमारा स्टॉक होता है वो किसके साथ जुड़ा होता है, अभिन्न हिस्सा मतलब इंटीग्रल पार्ट किसके साथ जुड़ा होता है ना। अभिन्न मतलब ये समझ, ये ना समझिएगा कि अलग हुआ पार्ट, अभिन्न मतलब यहाँ पे इंटीग्रल का मतलब है जुड़ा हुआ पार्ट। चलो देखते हैं, आ, यहाँ पे ऑप्शन क्या है, डिस्क है, डायल है, और दो ऑप्शन यहाँ पर और दिए गए हैं आपको। यहाँ पे दो ऑप्शन और दिया गया है, यहाँ पे डिस्क और डायल वहाँ पर दिए गए और ब्लेड और मुख्य पैमाना, ये आपके मुख्य पैमाना है, यहाँ पे मेन स्केल जिसको बोलते हैं, ये चार ऑप्शन दिए गए। तो राइट आंसर हमारा क्या है भाई, राइट आंसर हमारा यहाँ पे डायल है। तो जो हमारा वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर जो स्टॉक होता है वो हमारे किसके साथ जुड़ा होता है, डायल के साथ जुड़ा होता है, या हम कह सकते हैं किसके साथ हमारा इंटीग्रल पार्ट है, हमारा डायल के साथ इंटीग्रल पार्ट है। तो भाई हम फिगर के माध्यम से समझते हैं भाई ये डायल कहाँ होता है, स्टॉक कहाँ होता है, कैसे ये इसका इंटीग्रल पार्ट होता है। चलिए समझते हैं। ये जो आप फिगर देख पा रहे हैं ये फ्रेंड्स हमारा वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर है, इसे हम बोलते हैं ब्लेड बोलते हैं, इसे हम स्टॉक बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इस फिगर में आपको क्लियर नहीं लग रहा होगा थोड़ा सा, है ना, लेकिन थोड़ा सा हम समझा देते हैं। चलिए दूसरे फिगर में लेके चलते हैं। इस फिगर को आप देखिए, अब कुछ ज़्यादा क्लियर होगा, है ना। ये देख पा रहे हैं इसको स्टॉक बोलते हैं। तो क्वेश्चन में क्या था कि स्टॉक हमारा किसके साथ जुड़ा होता है, किसके साथ अभिन्न होता है, अभिन्न किसका अभिन्न अंग है, तो ये हमारा डायल के साथ जुड़ा हुआ है। ये ये आपकी क्या है, ये डायल ही तो है फ्रेंड्स, है ना, ये डायल है, डायल के साथ हमारा स्टॉक जुड़ा हुआ है। तो क्वेश्चन आप भूलोगे नहीं, कभी भी क्वेश्चन आ जाएगा स्टॉक हमारा किसका अभिन्न अंग है, या ऑप्शन दे देगा तो हमारा ये डायल के साथ देखो जुड़ा हुआ है, ये हमारा क्या डायल है और ये इसके साथ जुड़ा हुआ है ना। तो ये फिगर ज़्यादा आपको समझने में लाभदायक है। तो ये अब दूसरा क्वेश्चन क्या आता है, दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर में हमारा मेन स्केल किस पर अंकित होता है, तो मेन स्केल हमारा डिस्क पर अंकित होता है। ये जो आप फिगर देख पा रहे हैं ना, ये वाला, ये मेन स्केल है, और मेन स्केल किस पर अंकित होती है, डिस्क पर अंकित होती है बच्चा, समझ गए ना।
अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि पहला क्वेश्चन क्या हो गया कि मेन स्केल कहाँ पर अंकित होती है, वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर के किस भाग में अंकित होती, कहाँ पर अंकित होती, डिस्क पर अंकित होती। दूसरा क्वेश्चन है वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर में वन ईयर स्केल कहाँ पर अंकित होती है, तो हमारी डायल पर अंकित होती है। ये हमारी डायल है, डायल पे हमारे वन ईयर स्केल अंकित होती है। तो दोनों क्वेश्चन याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि मेन स्केल कहाँ पर अंकित होती है, हमारी डिस्क पर अंकित होती है, और वन ईयर स्केल कहाँ पर अंकित होती है, डायल पर अंकित होती है। ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखना है। जो स्टॉक होता है, जब हम जॉब को मापते हैं किसी जॉब का एंगल, तो ये हमारे जॉब को स्पर्श करता है, ठीक है, ये याद रखना है। और ये साठ डिग्री पे होता है, इधर हमारा पैंतालीस डिग्री ज़्यादा। ये क्वेश्चन जो क्वेश्चन जो हमने अभी तक बताया वो होता है। अब दो थोड़ा सा और डीप में जाते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आता है। तो जो हमारा वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर होता है उसके तेईस मेन स्केल खाने के मेन स्केल एमएसडी लिख सकते हैं, तेईस मेन स्केल खाने के किसके बराबर होता है, बारह वन ईयर स्केल खाने के बराबर होता है वीएसडी, ठीक है, ये याद रखना है, पूछ लेगा एग्जाम में कितने one year bevel protect one year bevel protractor के तेईस मेन स्केल खाने का किस कितने वन ईयर स्केल खाने के बराबर होता है, तो बारह वन ईयर स्केल खाने के मान बराबर होता है, ठीक है, ये हमने समझ लिया। अब एक क्वेश्चन पूछ लेगा कि एक मेन स्केल खाने का मान कितना होता है वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर के, तो एक मेन स्केल खाने का मान होता है एक डिग्री होता है बच्चा, ठीक है, एक मेन स्केल खाने का मान एक डिग्री होता है। अगर एक वन ईयर स्केल खाने का मान पूछे तो एक डिग्री पचपन मिनट होता है, ठीक है। ये सब कैसे निकलता है, जो हमारा तेईस वन ईयर हमने बताया ना, उसको जब आप डिवाइड करोगे वो बारह वन ईयर स्केल खाने का मान बराबर तेईस मेन स्केल खाने का मान, तो वहाँ से जब एक बराबर निकलेंगे तो वहाँ से हमारा एक डिग्री ये हमारा निकल के आएगा, ठीक है। तो ये याद करना, जो एग्जाम में आता है वो हम आपको बता रहे हैं। एक डिग्री पचपन मिनट हमारा क्या है, ये हमारा एक वन ईयर स्केल खाने का मान है। एक डिग्री क्या है हमारा एक, एक मेन स्केल खाने का मान है। अब लीस्ट काउंट पूछ लेता है, लीस्ट काउंट कितनी होती है, लीस्ट काउंट हमारी पाँच मिनट होती है। कैसे निकलता है, वो एक एम एस डी माइनस एक वी एस डी, एक एम एस डी का मान एक डिग्री, एक वी एस डी का मान एक डिग्री पचपन मिनट, इसको जब आपस में हम सॉल्व करते हैं तो हमारा पाँच मिनट निकल के आता है, ठीक है। सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए ना वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर से, कोई क्वेश्चन आपको डाउट नहीं रहेगा। अगर वीडियोस आपको समझ में आया हो क्वेश्चन तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर उनतालीस हमसे क्या पूछा जा रहा है, ने, name the part marked as a X. जो यहाँ पर फाइल आपको दिखाया जा रहा है इसमें हमारा एक्स क्या डिनोट कर रहा है, तो एक्स हमारा यहाँ पे क्या डिनोट कर रहा है, हमने पिछले वीडियो में बताया था, ये हमारा फेरुल डिनोट कर रहा है, ठीक है। और बहुत ही सारे आपको फ्रेंड्स स्टूडेंट आपको कंफ्यूज हो रहा है, ये जो आपका फेस क्या है, ये फेस क्या है, देखिए ये हमारा ही, हील ही है, ठीक है। हील जो हमारा ऊपरी भाग में दिखा देता वो दिखाई देता है वो हील होता है, और जो हमारा क्योंकि इसमें टैंक है हमारे हैंडल के अंदर है ना, तो वो हमारा जो टैंक है वो हमारा हैंडल के अंदर है। और जो हमारा शोल्डर होता है, जो हमारा ए, ए, ये हमारा रेडियस में होता है, ये हमारा शोल्डर होता है। ये सारी चीज़ आपको याद रखनी है। तो ये हमारा जो क्या है, ये हमारा इसमें एक्स पूछा, एक्स क्या है यहाँ पे, तो ऑप्शन देख लेते हैं, हील, एज, फेरुल, शोल्डर। तो जो हमारा ये एक्स है वो हमारा फेरुल है, जो हमारा माइल्ड स्टील का बनाया जाता है। राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है, जॉब को फिनिश साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का प्रयोग करेंगे? Which file is use to make the job job close to the finish size. Job को फिनिश साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का प्रयोग करेंगे? फिनिश साइज जब भी वर्ड दे देते फिनिश साइज के करीब लाना हो तो वहाँ पे हम करेक्ट आंसर हम लगाएंगे second cut file. Second cut file का प्रयोग हम जॉब को फिनिश साइज, जॉब को एक फिनिश साइज के करीब लाने के लिए हम प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, क्योंकि हमने आपको हर क्वेश्चन का डीप भी बताया ताकि आप वीडियो को अंत तक देखें और अच्छे से, क्योंकि अगर हम मान लो काफ़ी लंबी क्लास बना देते हैं, दो घंटे अगर हमने बना दिया और उसमें बच्चे अगर केवल बीस पच्चीस ही स्टूडेंट्स अगर पूरा वीडियो देखते हैं तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं बनता है। आप पूरा वीडियो देखें, सभी बच्चे पूरा वीडियो वीडियो देखें, उनका कोई डाटा वगैरह ना ख़त्म हो, उनका कोई इशू ना हो। और हमने फिर भी अगर हमने आपको बीस क्वेश्चन कराए हैं तो बीस क्वेश्चन में हमने उससे रिलेटेड आपको पचास क्वेश्चन करा दिए। देखो क्या क्या हमने कराया, वन ईयर बेवल प्रोटेक्टर पूरा हमने आपको समझा दिया। दूसरा हमने आपको गैंग ड्रिलिंग मशीन के फिगर के बारे में बता दिया। हमने आपको one year one year bevel protractor की रीडिंग निकालना आपको सिखा दिया। हमने आपको वन ईयर कैलिपर की अगर रीडिंग पूछ लेता वो हमने आपको सिखा दिया। और यहाँ पे यहाँ पे अगर डायल कैलिपर का पूछता है ये भी हमने आपको सिखा दिया। तो अब अब कभी भी आपका कोई क्वेश्चन यहाँ से गलत नहीं होगा। अब अगर आपको वीडियो, अब आपका क्या काम है, आपका काम ये है कि वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करके बताना है वीडियो आपको कैसा लगा है, और इस वीडियो को शेयर करना है अधिक से अधिक, ताकि हम और अधिक मोटिवेट हो सके और आपके लिए और अच्छे से मेहनत कर सकें। ओके फ्रेंड्स, तो ओके बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा, bye bye, good night, take care.